इस वीडियो का टॉपिक है addition of mass of objects. Mass क्या होता है? वेट या वज़न को मास कहते हैं। तो डिफरेंट object के वेट्स की हमने एडिशन करनी है। तो वेट के यूनिट्स कौन कौन से हैं? किलोग्राम, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में केजी लिखते हैं, ग्राम्स और पाउंड्स जिसको एलबी लिखते हैं, और ऑनसिस यानी ओजेड। ये चार यूनिट्स हैं मास के, जिसमें किलोग्राम और ग्राम दोनों आपस में रिलेट करते हैं और किलोग्राम बड़ा बड़ा यूनिट है ग्राम के निस्बत, और इसी तरह से पाउंड के बड़ा यूनिट है ऑनसिस के निस्बत। तो हम इन यूनिट्स को कैसे ऐड करते हैं ये देखते हैं। इसके लिए मिसाल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल 594 किलोग्राम्स है, इसको हमने ऐड करना है प्लस 23 किलोग्राम्स के साथ, 23 किलोग्राम्स। तो किस तरह से करेंगे? किलोग्राम्स में दोनों यूनिट्स हैं, जब दोनों यूनिट्स सेम हो तो ऊपर हमें यूनिट लिखने की ज़रूरत नहीं है। हम लिखेंगे 594 और नीचे लिखेंगे 23। प्लेसेस का आपने ख्याल रखना है, वंस प्लेस के नीचे वंस प्लेस वाला और टेंस प्लेस के नीचे टेंस प्लेस वाला ही लिखेंगे। और ये एडिशन हो रहे हैं इसलिए प्लस का निशान लगाया। इनकी एडिशन बिल्कुल ऐसे ही होती है जैसे हम आम नंबर्स की एडिशन करते हैं। फोर प्लस थ्री क्या आ जाएगा? सेवन आ जाएगा। नाइन प्लस टू इलेवन आ जाएगा। तो वन लिखेंगे और वन को हम कैरी ले जाएंगे। फाइव प्लस वन सिक्स आ जाएगा। तो ये हमारे पास आया सिक्स हंड्रेड सेवनटीन, यानी कि 594 किलोग्राम्स को जब प्लस किया 23 किलोग्राम्स में तो आंसर आया 617 किलोग्राम्स। आंसर के साथ यूनिट को ज़रूर लिखना है और यूनिट वही आएगा जो पहले दोनों नंबर्स के साथ था। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। 903 ग्राम्स प्लस 723 ग्राम्स, दोनों के यूनिट्स ग्राम्स में हैं, इनको हमने प्लस करना है तो लिखेंगे 903 और इसके नीचे लिखेंगे 723, 723 और इस तरह से लाइन लगाएंगे क्योंकि इनको प्लस कर रहे हैं इसलिए एडिशन का निशान आएगा।
और अब थ्री प्लस थ्री क्या आ जाएगा? सिक्स आ जाएगा। ज़ीरो प्लस टू टू आ जाएगा और नाइन प्लस सेवन सिक्सटीन आ जाएगा। तो ये है one thousand six hundred twenty six grams. अब जैसे कि हम जानते हैं कि अगर वन थाउजेंड ग्राम्स हो, यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ वन थाउजेंड ग्राम्स हो तो वो किसके इक्वल होता है? वन किलोग्राम्स के इक्वल होता है। सॉरी, वन किलोग्राम्स के इक्वल होता है वन थाउजेंड ग्राम्स। तो ये वन थाउजेंड से ज़्यादा है, इसलिए इस ग्राम्स को हम किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं। तो जब वन ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो one gram is equal to one over one thousand kilograms. तो अब हमने जब ग्राम से किलोग्राम्स में कन्वर्ट करना है तो हमने डिवाइड करना है वन थाउजेंड six hundred twenty six को किसके साथ? वन थाउजेंड के साथ। तो ये बन जाएगा किलोग्राम्स। ये कन्वर्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये वन थाउजेंड तक आया है। जब भी ग्राम्स वन थाउजेंड या उससे ज़्यादा हो जाए तो हम उसको किलोग्राम्स में कन्वर्ट करेंगे। तो ये किसके इक्वल आएगा? One point six two six kilograms. क्योंकि जब भी थाउजेंड से डिवाइड होगा तो थाउजेंड में थ्री ज़ीरोस हैं, तो यहाँ पे थ्री डिजिट्स के बाद जाके पॉइंट लगता है, तो इसलिए ये बन गया one point six two six kilograms. इसका मतलब ये हुआ कि जब हमने नाइन हंड्रेड थ्री ग्राम्स को प्लस किया सेवन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री ग्राम्स में, तो ये किसके इक्वल आया? One point six two six kilograms के इक्वल आंसर आया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Ninety eight pounds plus seventy two pounds. L B किसका यूनिट है? पाउंड्स का। तो दोनों पाउंड्स में है, इसलिए हम डायरेक्ट नंबर्स को लिख के उनको प्लस करते हैं। नाइन्टी एट को प्लस करना है सेवेंटी टू में, और यहाँ पे एडिशन का निशान लगा देंगे क्योंकि इनको हम प्लस कर रहे हैं। एट प्लस टू क्या आ जाएगा? टेन आ जाएगा। ज़ीरो लिखेंगे, वन कैरी ले जाएंगे। नाइन प्लस वन टेन और टेन प्लस सेवन सेवनटीन, तो ये आ गया वन हंड्रेड सेवेंटी। इसका मतलब ये हुआ कि नाइन्टी एट पाउंड्स को जब सेवेंटी टू पाउंड्स में प्लस किया है तो आंसर आया है वन हंड्रेड सेवेंटी पाउंड्स।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है 15 पाउंड्स प्लस 623 पाउंड्स। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, क्योंकि प्लस हो रहे हैं तो इसलिए जो बड़ा नंबर है उसको पहले लिखेंगे। 623 बड़ा नंबर है, इसको पहले लिखें और 15 को बाद में लिखें। 623 को प्लस कर रहे हैं 15 में, तो ये किसके इक्वल आएगा? 5 प्लस 3 8, 2 प्लस 1 3 और 6 एज इट इज़ नीचे आ जाएगा क्योंकि इसके नीचे कुछ भी नहीं है। तो ये इक्वल आया 638 पाउंड्स के। तो हम लिखेंगे 15 pounds plus 623 pounds is equal to 638 pounds. Next example है 6 ऑन्सेस प्लस 7 ऑन्सेस। अब हम ऑन्सेस को प्लस कर रहे हैं, दोनों का यूनिट ऑन्सेस है तो हम 6 प्लस 7 डायरेक्ट करेंगे। तो 6 और उसको प्लस करना है 7 में, यहाँ पे प्लस का निशान लगा देते हैं। 6 प्लस 7 क्या आता है? 13। तो ये है 13 ऑन्सेस, यानी जब हम 6 ऑन्सेस को प्लस करेंगे 7 ऑन्सेस में तो ये किसके इक्वल आएगा? 13 ऑन्सेस के इक्वल आएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है 9 ऑन्सेस प्लस 7 ऑन्सेस। तो 9 को 7 में जब प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा? 16 आ जाएगा। 16 और ऑन्सेस को यूनिट को साथ लिखेंगे 16 ऑन्सेस। अब हम जानते हैं कि 16 ऑन्सेस किसके बराबर होता है? 16 ऑन्सेस बराबर होता है 1 पाउंड के। तो यहाँ पे 16 ऑन्सेस की जगह हम लिख सकते हैं 1 पाउंड। ये आपने याद रखना है कि जब भी ऑन्सेस जो है वो 16 या उससे ज़्यादा हो जाए तो हम उसको फिर पाउंड्स में कन्वर्ट करके लिखेंगे। तो ये आ गया 1 पाउंड। इसका मतलब 9 ऑन्सेस को जब प्लस करेंगे 7 ऑन्सेस में तो ये इक्वल आएगा 1 पाउंड के। नेक्स्ट एग्जाम्पल है 11 ऑन्सेस प्लस 37 ऑन्सेस। तो 11 और 37 को प्लस करेंगे क्योंकि दोनों का यूनिट सेम, सॉरी दोनों का यूनिट सेम है, हम यूनिट को नहीं लिख रहे। 37 को पहले लिखा, ये बड़ा नंबर है, और नीचे लिखा 11। जब इन दोनों को प्लस करेंगे 7 प्लस 1 8 आ जाएगा और 3 प्लस 1 4 आ जाएगा। तो ये आ गया 48 ऑन्सेस। अब हम जानते हैं कि 1 ऑन्स इक्वल होता है किसके? 1 बाई 16 पाउंड्स के।
तो इसका मतलब ये हुआ कि हम इसको पाउंड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हम इसको पाउंड्स में कन्वर्ट करेंगे, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, 48 को हम डिवाइड करेंगे 16 के साथ। 48 डिवाइडेड बाई 16, और ये पहले ऑनसिस में था तो अब किस में कन्वर्ट हो जाएगा, पाउंड्स में। और हम इनको डिवाइड क्यों कर रहे हैं, कन्वर्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि 16 ऑनसिस 1 पाउंड बनता है, तो ये 16 ऑनसिस से ज़्यादा है, इसलिए तो ये 16 के टेबल पे जाएगा। 16 वन ज़ार 16, 16 थ्री ज़ार 48। तो इनको डिवाइड किया तो 3 आंसर आया, बल्कि हम इनको डायरेक्ट डिवाइड करके देखेंगे। 48 को डिवाइड करना है किसके साथ, 16 के साथ, तो 16 थ्री ज़ार 48 आएगा। 48 माइनस 48 ज़ीरो आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या है, 3। 3 और साथ में यूनिट है पाउंड्स। इसका मतलब 11 ऑनसिस को जब हम प्लस करेंगे 37 ऑनसिस में तो ये किसके इक्वल आएगा, 3 पाउंड्स के इक्वल आएगा। तो इस तरह से हम डिफरेंट यूनिट्स ऑफ मास को जमा कर सकते हैं। आज हमने सीखा addition of mass of objects के बारे में।